और संदीप भैया। और गाइस चूंकि आज हम बात करने वाले हैं dcrust के बारे में, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे वीडियोस में कि भैया dcrust के बारे में फटाफट बता दो, क्योंकि आज लास्ट डेट है। कई दिन से मैं कह रहा था कि इस पे वीडियो बना दूंगा बना दूंगा, पर टाइम ही नहीं मिल पा रहा था। But now I am here with you. अच्छा एक बात और, जैसा कि सब लोग आज खुशखबरी से वाकिफ हुए कि भैया एकेटीयू का काउंसलिंग स्टार्ट होने वाला है, तो देखो यूपी में भर भर के तुम्हें क्या मिलने वाला है, भर भर के अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है एडमिशन की। यूपी एक ऐसी काउंसलिंग है जहां पे 8 लाख रैंक है तो भी आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस मिल जाते हैं, और प्राइवेट तो भाई साहब 10 लाख तक आराम से मिल जाते हैं, तो आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। यहां पे कॉलेजों की कमी नहीं है, बस अच्छे कॉलेजों की कमी है, बट जस्ट लीव that. अगर मैं बात करूं यूपी टेक के शेड्यूल का, तो देखो अब फैसला तो आ ही चुका है और शेड्यूल भी जल्दी जारी हो जाएगा। और जैसे ही शेड्यूल जारी होगा अपन लोग क्या करेंगे भाई साहब, काउंसलिंग के कतार में लग जाएंगे और पहला राउंड, दूसरा राउंड, तीसरा राउंड, चौथा राउंड, जैसे जैसे होता जाएगा मैं आपको गाइड करता जाऊंगा। जब तक आप लोगों का एडमिशन नहीं होने वाला है, संदीप भैया आपका हाथ नहीं छोड़ने वाले हैं, तो आप परेशान मत होइए। अच्छा एक चीज और, यूपी के अलावा और कौन कौन सी ऑनगोइंग काउंसलिंग चल रही है उसकी सीरीज चल रहा है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि एक एक कॉलेजों पे वीडियो बनाएंगे हम, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अच्छा एक बात मैं जो सबसे मुख्य आपसे बोलने वाला हूं वो ये है कि एकेटीयू काउंसलिंग प्रोग्राम में चल रहा है मतलब मतलब 1500 का डिस्काउंट, 2500 का प्रोग्राम 1000 में, लेकिन वो सिर्फ आज तक का ही है, क्योंकि आपको पता है खुशी का मतलब सारे लोग यहाँ पे खुश थे, तो मैंने भी बोला चलो भाई कुछ गिफ्ट देते हैं, तो आ जाओ भाई 1000 में आप प्रोग्राम ज्वाइन करके हमसे अपनी काउंसलिंग करा सकते हो। बट खैर leave everything and now we are going to talk about Deenbandhu Chhotu Ram University of Science and Technology. तो अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो सिंपल सिंपल फंडा है। सबसे पहले मैं आपको इसका शेड्यूल दिखाता हूं, शेड्यूल के हिसाब से अपन लोग काम करेंगे। इसका जो ऑनलाइन पोर्टल है 1 तारीख को ही स्टार्ट हो गया था और 6 तक आज तक, मतलब आज तक रात को 12 बजे तक आप इसमें, रात को 12 बजे तक आप इसमें फॉर्म फिल कर सकते हो। तो अगर आप चाहो तो इसमें फॉर्म अभी फिल कर लो, क्योंकि अभी भी टाइम है। अच्छा अच्छा अभी दौड़ मत जाओ फिल करने के लिए, पहले समझ तो लो कि किस रैंक तक वाले को भरने में फायदा है, कौन कौन सी सीटें वैकेंट हैं, कितना Fees है, ये सब समझो तब जाके भरो। ऐसे नहीं कि संदीप भैया बोल दिए कि फिल कर सकते हो, दौड़ गए फिल करने, नहीं नहीं ऐसा नहीं करना है। अब बात करते हैं, पहले पहले शेड्यूल समझो क्या है कि 1 से लेके 6 के बीच में भरना था और उसके बाद से मेरिट लिस्ट कल आएगी। अब जैसा कि आज ymca Faridabad की मेरिट, मेरिट लिस्ट आई है, आप में से बहुत सारे लोग देखे भी होंगे। ymca Faridabad की अगर मेरिट लिस्ट की बात करूं तो आप ऐसे चले जाओ बस ymca Faridabad. तो जैसे अभी ymca Faridabad की मेरिट लिस्ट आई है, वैसे ही आपका dcrust का भी मेरिट लिस्ट आने वाला है। इसकी वेबसाइट पे Merit list for institute level, ठीक है, ये मेरे ये अलग अलग कैटेगरीज का मेरिट लिस्ट निकला है, ठीक है, ओके। तो ये है merit list for physical counselling, इसको स्पॉट काउंसलिंग कह लो या फिजिकल काउंसलिंग कह लो या जो भी कह लो, तो उसका मेरिट लिस्ट यहाँ पे निकला हुआ है। तो मैं ऑल कैटेगरी का देख लेता हूँ, ऑल कैटेगरी का। तो इसमें आप देखोगे कि किसको, अ, क्या बुलाया गया है, ठीक है, सबका फादर्स नेम, कैटेगरी कौन सा है और अलॉटेड ब्रांच अगर पहले से अलॉटेड था तो, और जो नहीं अलॉटेड था उसके पे एनए लिखा हुआ है, ठीक है, और अलॉटेड कैटेगरी, कैटेगरी और जेईई मेन का रैंक। तो देखो किस रैंक तक को बुलाया गया है। तो अगर वाईएमसीए फरीदाबाद में बात करूं तो तुम यहाँ पे देखते जाओ, देखते जाओ। अच्छा, रैंक के हिसाब से इनका वो बना हुआ है, रैंक के हिसाब से यहाँ पे इनका वो बना हुआ है, ठीक है। तो रैंक के हिसाब से इनका वो बना हुआ है, तो तुम्हें दिख रहा होगा कि मतलब ठीक ठाक बुलाया गया है, मतलब अच्छा खासा बुलाया गया है। यहाँ पे जो मेरिट लिस्ट बनी है वाईएमसीए फरीदाबाद की, तुम देखो एक लाख सत्तर हजार, मतलब दो ढाई लाख तीन लाख तक तो बनी होगी। अरे भाई साहब देख रहा हो, सात लाख तक बुलाया गया, सात लाख तक, सात लाख वाला ग्यारह लाख तक है, ग्यारह लाख तक बुलाया गया है भाई साहब देख लो। तो ग्यारह लाख तक तो बुलाया गया है। हालांकि इनका ग्यारह सौ लोगों को, ग्यारह सौ पचपन लोगों की मेरिट लिस्ट बनी है और इनका है। अच्छा, हालांकि ये है कि इनका जो है इनमें से सबको कतई नहीं मिलेगा, ठीक है, ये सब मिलने वाले की इनकी कोई गारंटी नहीं है। हाँ, शुरू वालों तक को मिलेगा, शुरू के जो है उनको मिलेगा, दो तीन सौ तक आराम से मिलेगा, इसमें एडमिशन होगा। तो अगर ये लोग जाएं तो इनका काम बन सकता है। तो तुम देख सकते हो कि ठीक है, मतलब, अ, ग्यारह तक, ग्यारह लाख तक वाले बंदे ने भरा था और इन सबको फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए बुलाया गया। तो ऐसे ही जैसे इनकी मेरिट लिस्ट आई है वैसे ही अ, आपकी भी मेरिट लिस्ट आएगी, तो आपको इसके लिए परेशान नहीं होना है। अब आपको क्या करना है आगे आप ये समझिए। अब मेरिट लिस्ट समझ में आ गया ना कि मेरिट लिस्ट आएगी। जब मेरिट लिस्ट आएगी तो आपको जाना होगा, क्या क्या लेके जाना होगा, तो सारा डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा, सारा पैसा लेके जाना होगा। जैसे आपने वाईएमसीए फरीदाबाद देखा तो वाईएमसीए फरीदाबाद dcrust से भी एक लेवल ऊपर का कॉलेज है, वाईएमसीए के बाद आता है dcrust, ठीक है। तो इसका मतलब आप अगर यहाँ भरते हैं तो यहाँ पे भी, अ, पहली बात तो यहाँ पाँच सौ से ज्यादा सीट्स खाली हैं, तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट हजार पंद्रह सौ लोग का आराम से, मतलब हजार अगर कैंडिडेट्स भी भरते हैं तो भी एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि सारे लोग जाते नहीं है, बस भर देते हैं पर सारे जाते नहीं है, कुछ ही जाते हैं। वो तो डिपेंड करता है, जब मेरिट लिस्ट आती है ना तो इंसान समझ जाता है कि मुझे जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, और रैंक से ही तुम्हें पता चल गया होगा कि किस किस रैंक तक के बच्चे ने भरा था। अब क्या है, first institute level physical counselling की बात अगर करी जाए, इंस्टीट्यूट लेवल फिजिकल काउंसलिंग की, तो आपको आठ तारीख को जाना है। आठ तारीख को एक से लेके एक लाख पच्चीस हजार, वन से लेके 1.25 लाख रैंक वाले को जाना है। अब तुम कहोगे कि ये रैंक वन को बुला रहे हैं क्या? नहीं नहीं, ये रैंक वन वाला कभी आएगा ही नहीं। अभी तुम इनको देखो तो इनके यहाँ जो बेस्ट रैंक वाला बंदा रहा वो लगभग लगभग 29 लाख उनतीस हजार का रहा YMCA Faridabad में, और एक बंदे को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिली थी वो लगभग लगभग उनतालीस हजार का रहा, ठीक है, वो हरियाणा ओपन कैटेगरी का रहा। बट खैर ये तुम्हें मामला समझ में आ रहा होगा कि मतलब यहाँ पे बंदे वही आएंगे जिनका इस यहाँ पे वही बंदा था जिसका उनतीस हजार या तीस हजार से ज्यादा था, ये चालीस हजार के बाद वाले बंदे हैं, तो यहाँ पे तो पचास हजार के बाद वाले ही बंदे आते हैं। अच्छा, अगर किसी की रैंक पचास साठ हजार से इवन सत्तर हजार से कम है ना, साठ सत्तर हजार से साठ हजार से कम है, तो मैं तो रिकमेंड नहीं करूंगा कि तुम यहाँ जाओ। हाँ, अगर तुम्हारी रैंक उससे ज्यादा है, सत्तर हजार अस्सी हजार से ज्यादा है और तुमको अच्छी ब्रांच चाहिए तो तुम जा सकते हो। अब बात करते हैं second institute level physical reporting की। तो वो अगर मान लो पहले वाले में नहीं मिल पाता है तो इसमें जो सीटें बच जाएंगी उसको दूसरे में भरा जाएगा, लेकिन पहले वाले में ज्यादा सीट होती है, पहले वाले में ज्यादा संभावना होता है, तो आपको क्या करना है, इसमें जाना है। उसके बाद थर्ड इंस्टीट्यूट लेवल भी हो, होता होगा और उसका आपको दिया गया है। तो पहले में आपको एक लाख पच्चीस हजार तक बुलाया गया है और उसके बाद आठ तारीख को अच्छे रैंक वालों को बुलाया गया है, पहले इनको सीट दिया जाएगा, इनके बाद जो बचेगा उसके बाद ये लोग नौ तारीख को जाएंगे और उसके बाद आपका सेकंड वाला है जो भी है, ठीक है। तो ये आपको I think मामला समझ में आ रहा होगा। अब अप्लाई कहां से करना है, ये अप्लाई करना है कुछ नहीं, dcrust के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ, फटाफट ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ, ठीक है। यहां जाने के बाद to fill online application form एक से छह तक अवेलेबल, इनरोल नाउ कर लो। और अगर पहले से हो तो क्या कर लेना, आ, अगर तुम पहले से भरे हुए हो तो तुमको इनरोल नाउ के जगह पे लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे I have read फलाना ढिमकाना और इस पे प्रोसेस कर लो और फटाफट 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 इसको भरते जाओ। भरने के बाद से तुम इनका पेमेंट कर देना। अब पेमेंट कितने का करना है ये मैं तुम्हें बता देता हूं। रजिस्ट्रेशन Fees एक हजार है, किसके लिए, जनरल कैटेगरी के लिए, और सात सौ रुपया है बाकी हरियाणा एस सी बी सी फलाना ढिमकाना के लिए। तो यही है, सिंपल प्रोसेस है, it's not a big deal. तो तुम्हें ये बात समझ में आ गया होगा कि तीन स्पॉट राउंड होगा, लेकिन हमें सबसे पहले जाना है, सबसे पहले वाले में जाना है और जेई रैंक, जेईई मेन के रैंक से कंसीडर, कंसीडर किया जाएगा। जो बच्चा एच एस टी एस में भरा है उसको भी यहाँ से भरना पड़ेगा, जो नहीं भी भरा है एच एस टी एस में, जो डायरेक्ट भर रहा है उसको भी यहाँ से भरना पड़ेगा एक हजार का एप्लीकेशन फॉर्म। अच्छा, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाने पड़ेंगे जब आप फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए जाओगे तब। तो आपको इस बात को भी ध्यान में रखना है। जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, जिस जिसके लिए भी आप एलिजिबल हो, you have to come with that original with photocopy, ठीक है। I hope are you getting my point. अब मैं बात करता हूं कि भैया कितनी सीट्स वैकेंट है, तो इस सीट्स वैकेंट्स का मसला बहुत ज्यादा है। अगर मैं बात करूं भाई साहब कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की, तो अदर स्टेट के लिए पांच और बाकी अदर स्टेट के जनरल के लिए बाईस। टोटल कंप्यूटर में उनचास सीट वैकेंट हैं। उनचास सीट वैकेंट समझते हो ना, ऑलमोस्ट सीट तो इनके वैकेंट ही हैं। केमिकल में अदर स्टेट के लिए छह और सिविल में सात, इलेक्ट्रिकल में पांच, इलेक्ट्रिकल हिंदी में छह, मतलब कुल मिला जुला के दबा के सीटें वैकेंट हैं। अगर मैं तुम्हें मोटा मोटी दिखाऊं, अगर मैं मोटा मोटी दिखाऊं तो अदर स्टेट में इक्यावन सीटें वैकेंट हैं, अदर स्टेट की इक्यावन सीटें वैकेंट हैं।
अदर अदर, अदर, उसमें इक्यावन सीटें वैकेंट हैं और होम स्टेट में 136 सीटें वैकेंट हैं, और अगर टोटल बात करूं तो 415 सीटें वैकेंट हैं। तो ये नंबर ऑफ सीट्स बहुत ज्यादा, 415 तो बहुत सीट हो गया, और कुल मिला जुला के अदर स्टेट वालों को अच्छा खासा फायदा होगा, हालांकि होम स्टेट को भी फायदा होगा, पर अदर स्टेट का अगर कोई बंदा है तो you should go here. अब तुम्हारे मन में आएगा कि भैया ठीक है, आप बोल रहे हो सीट बहुत वैकेंट है, ठीक है, 1000 का दे के जाना है हमें, 1000 का पै-, 1000 यहाँ पे पे करके जाना है, ये बताओ इसकी Fees कितनी है और इसका प्लेसमेंट कैसा है, क्योंकि अगर कॉलेज अच्छा होगा तभी तो जाएंगे, अदरवाइज हम कहीं को जाएंगे। तो मैं तुम्हें बताता हूँ पहले Fees की बात, आ जाओ थोड़ा Fees की बा-, आ, Fees की भी बात कर लें। अच्छा, यहाँ लेटरल एंट्री वालों का भी होता है, पर लेटरल एंट्री वालों की अलग बात है क्योंकि इनका अपना होता है। अगर मैं Fees की बात करूं तो आपको जो Fees, आपका जो Fees लगता है, अगर आप जनरल कैंडिडेट हो तो आपका लगता है लगभग लगभग 45,750 रुपए पर ईयर। तो यार 45,000 पर ईयर ये बिल्कुल भी ज्यादा नहीं है, it's a very less fees, ठीक है। तो इस सेशन का जो Fees है, इस सेशन का जो दिया हुआ था वही ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट है। और इन्होंने जो बोला है ना, ये जो बोला है इन्होंने शुरू में भी बोला है कि किसको कितना लेके आना है, तुम यहाँ देख सकते हो, ठीक है। एडमिशन के टाइम पे आपको 45,750 रुपए लेके आना है, ट्यूशन Fees वाले हो तो 37,000 लेके आना है, और अगर आप एस सी एस टी हैं और आपके पेरेंट्स की इनकम अगर 2.5 लाख से कम है तो आपको 3,000 लेके जाना है। तो इतना कम Fees है, Fees कुछ ज्यादा नहीं है, Fees कुछ भी ज्यादा नहीं है। तो आपको ये बात समझ में आ रहा होगा कि हाँ भैया Fees तो बहुत कम है, तो Fees के हिसाब से देखा जाए तो कॉलेज बढ़िया है। अब बात आता है कि भैया हॉस्टल Fees कितनी है, तो हॉस्टल Fees भी जान लो। हॉस्टल Fees लगभग लगभग आपका ये हॉस्टल में रहने का Fees 6100 है अगर सिंगल बेड में रहना चाहते हो तो, और डबल बेड में चार हजार, अ, ड-, अ, अ, सॉरी, अ, इसमें, इसमें लगभग, अ, चार हजार पचास रुपये है। और अगर मैं टोटल Fees की बात करूं, टोटल Fees की बात करूं तो फर्स्ट, फर्स्ट ईयर में आपको 32,600 देना पड़ता है सालाना, और अगर आप री, अ, अलॉटमेंट कराते हो जब सेकेंड ईयर में तो that is 27,500 आपको देना पड़ता है सालाना। तो ये Fees बहुत कम है। अब बात आता है कि भैया इस कॉलेज का प्लेसमेंट कैसा है, क्योंकि प्लेसमेंट अच्छा होगा तभी जाएंगे, अदरवाइज जाने का कोई फायदा नहीं। तो मैं आपको क्लियर क्लियर बोलता हूं, dcrust इसके बाद दूसरे नंबर की यूनिवर्सिटी है, ymca Faridabad के बाद दूसरे नंबर का, अ, इंस्टीट्यूट है। और अगर मैं प्लेसमेंट की बात करूं तो एनआईआर डेटा जो कहता है वो ये कहता है कि लास्ट ईयर इनके यहाँ 468 कैंडिडेट्स थे, जिसमें से 177 बच्चे प्लेस्ड हो गए। और अगर इनके मीडियन पैकेज की बात करूं तो मीडियन पैकेज है 4.5 एलपीए है, 4.5 एलपीए है। तो बहुत बुरा भी नहीं है, बहुत अच्छा भी नहीं है, एक एवरेज सा ही है, ठीक ठाक सा ही है। लेकिन एक चीज यहाँ की खास है, क्या? कंप्यूटर साइंस। कंप्यूटर साइंस में प्लेसमेंट अगर मैं बात करूं कंप्यूटर साइंस के परसेंटेज प्लेसमेंट की, तो यहाँ पे पचासी, अट्ठासी परसेंट बच्चे प्लेस हो जाते हैं और इनका एवरेज पैकेज 7 एलपीए का है। सीएससी का एवरेज पैकेज 7 एलपीए का है, बाकी सब तो वैसे ही नॉर्मल है। अगर मैं इलेक्ट्रिकल की बात करूं तो इलेक्ट्रिकल में मात्र छ-, 26 बच्चे प्लेस्ड हुए थे और इनका एवरेज पैकेज 4.44 का है। अगर मैं ईसी की बात करूं तो 75% बच्चे प्लेस्ड हुए थे और इसका मिनिमम पैकेज 3 था और मैक्सिमम पैकेज 7.57 था और एवरेज पैकेज 5.11 एलपी है। तो ये भी एवरेज है, बिलो एवरेज कह लो, कुछ खास नहीं है। मैक्सिमम अब तक इनका जो गया इस साल का वो 24 एलपीए गया है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 76% का प्लेसमेंट है, मिनिमम पैकेज 2.72, मैक्सिमम पैकेज ही 5 लाख का गया है और एवरेज पैकेज 4.3 गया है, तो कुछ खास नहीं है। सिविल मतलब केमिकल में भी मिनिमम पैकेज 2 लाख का, मैक्सिमम पैकेज 5.64 लाख का, एवरेज पैकेज 3.41 लाख का। तो अगर हम सीएससी को हटा दें तो बाकी सब में कुछ खास प्लेसमेंट नहीं है, सिर्फ सीएससी ही है जिसमें एक अच्छा खासा प्लेसमेंट मिलता है और थोड़ा बहुत डिसेंट तुम इलेक्ट्रॉनिक्स में देख सकते हो। हालांकि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में इतना ज्यादा रिकमेंड नहीं करूंगा, पर ठीक है, चूंकि कम Fees लगता है, कम Fees में आप जाके पढ़ाई कर सकते हैं तो लोग जाते हैं। अब बात करते हैं किस कट ऑफ तक वालों को जाना चाहिए। कट ऑफ का तो कट ऑफ से तुम्हें आइडिया लग जाएगा। मैं अदर स्टेट का बता रहा हूं, ये मैक्सिमम है ऑल इंडिया कोटे का। अगर मैं कंप्यूटर साइंस की बात करूं तो इनका 70,000 तक एडमिशन हुआ था और अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की बात करूं तो 83,000 तक एडमिशन हुआ था। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करूं तो मैकेनिकल में 1,62,000 तक एडमिशन हुआ था। तो अगर तुम्हारी रैंक 2 से 3 लाख तक भी है तो भी dcrust में आराम से, dcrust में तुम एडमिशन एक्सपेक्ट कर सकते हो, सिंपल। और अगर तुम्हारी रैंक लाख रैंक, तो अगर तुम्हारी रैंक लाख रैंक तक भी हो तो dcrust में तुम कंप्यूटर साइंस एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर 1 लाख भी रैंक है तुम्हारी तो dcrust में तुम कंप्यूटर साइंस एक्सपेक्ट कर सकते हो, बाकी तो तुम्हारे हाथ में है। तो अगर तुम्हारी रैंक लो है और तुम dcrust जाना चाहते हो तो ये ओवरऑल एक रिव्यू भी रहा और एक एडमिशन प्रोसेस भी रहा जिसके थ्रू तुम जाके dcrust में एडमिशन ले सकते हो। Fees कम है, प्लेसमेंट सिर्फ सीएससी का अच्छा है, बाकी तो कुछ खास नहीं है। सीएससी का भी बहुत मैं नहीं कहूंगा पर ठीक ठाक है, 88% हो रहा है तो इसका मतलब ठीक है। तो अगर तुम, तुम्हें कॉलेज पसंद आ रहा है तो you can go, अगर रैंक तुम्हारी बहुत लो है तो। बाकी अभी और कॉलेजेस हैं जिसका मैं यहीं पर रिव्यू करूंगा, तो नेक्स्ट कॉलेज का रिव्यू, नेक्स्ट किस कॉलेज का रिव्यू चाहिए फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दो। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।